5G स्पेक्ट्रम ऑक्शन बहुत ही एक अच्छे सीमलेस तरीके से हुआ है और ये एक सूचक है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के टेलीकॉम सेक्टर को रिफॉर्म जो उन्होंने किया है, एक जो क्लियर पॉलिसी डायरेक्शन दिया है और जो ट्रांसपेरेंसी प्रधानमंत्री जी ने दी है टेलीकॉम सेक्टर को, ये उसका परिणाम है कि आज टेलीकॉम सेक्टर अपनी कठिनाइयों से निकल के एक सनराइज सेक्टर बन रहा है, एक ग्रोथ ग्रोथ फेज में एंटर कर रहा है। आज ऑक्शन कंप्लीट हुआ है। अगले कुछ ही दिनों में जो जितने भी दूसरी फॉर्मेलिटीज़ है, स्पेक्ट्रम को अप्रूव करना, एलोकेट करना, अपफ्रंट पेमेंट जो ऑपरेटर्स जमा कराएंगे, वो सब करीब करीब 10-12 अगस्त तक कंप्लीट होएगी। और जिस तरह से ऑपरेटर्स ने भी तैयारी करके रखी है, डिपार्टमेंट ने तैयारी की है और सरकार ने तैयारी की है और साथ ही साथ ऑपरेटर्स ने भी तैयारी की है, देश के कई हिस्सों में इक्विपमेंट लगाने की तैयारी चल रही है। तो उसके उससे लगता है कि October में हम 5G देश में लॉन्च होने की स्थिति में हम लोग होंगे। आपने देखा अभी मैंने बैंड बाय बैंड जब आपको डिस्क्रिप्शन दिया था, हर एक बैंड में ऑपरेटर्स ने स्पेक्ट्रम खरीदा है, यानी जिसका जो गैप था, मान लीजिए किसी का यूपी में किसी एरिया में कम था स्पेक्ट्रम, तो उसके कारण सर्विस ढंग की नहीं मिल पा रही थी, या फिर आ, कोई एक सुदूर अंचल है जिसमें सफिशिएंट स्पेक्ट्रम नहीं था, तो अभी सबने सफिशिएंट स्पेक्ट्रम खरीदा है, जिसके कारण हमें पूरी आशा है। साथ ही साथ जो टावर में और फाइबर के लगाने में जो रिफॉर्म्स हुए हैं, अब करीब करीब माने जो एक एक साल से ज़्यादा टाइम लगता था टावर लगाने के परमिशंस में, अब कुछ मिनटों में हो जाता है, कुछ घंटों में अप्रूवल्स आ जाते हैं। तो ढाई लाख से ज़्यादा टावर्स के परमिशंस इस बीच दिए गए हैं, तो इससे बहुत सर्विस क्वालिटी में आने वाले महीनों में ज़रूर सर्विस क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट आएगा।